नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में मतलब आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ electromagnetism की, वैद्युत चुंबकी की। इसके मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आज हम पढ़ने वाले हैं। कई और यूनिवर्सिटियों की भी मैंने बात की थी, आज आपकी यूनिवर्सिटी की बात भी हम करने वाले हैं। तो यहाँ पर वही सेम आपको पता है, चार यूनिट होती है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। और एग्ज़ाम का पैटर्न आपको पता ही है कि पहला जो क्वेश्चन है उसमें छोटे-छोटे क्वेश्चंस आते हैं और बाकी के जो चार क्वेश्चन हैं वो बड़े आते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो करना कंपलसरी होता है और बाकी जो चार क्वेश्चन होते हैं उसमें आपको चॉइस मिलती है, चॉइस वाले क्वेश्चंस में से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट यूनिट की बात करेंगे electromagnetism की। तो यहाँ पे फर्स्ट यूनिट में आपके पास क्या है, आपके पास न्यूमेरिकल आते हैं तो किस पर आते हैं, स्केलर पे, ग्रेडियंट पे, कर्ल पे, ये आपके पास न्यूमेरिकल आते हैं। तो एक बात और बोलना चाहूँगा, अगर आप बिल्कुल सेफ रखना चाहते हो तो आप हर यूनिट को दो पार्ट में डिवाइड कर लो, आधा आधा अपनी मर्जी से। जैसे ऊपर के कुछ टॉपिक, नीचे के कुछ टॉपिक, और उसमें से एक भाग पढ़ लीजिए तो आपको आराम से क्वेश्चन मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए आपके पास एक यूनिट में बीस टॉपिक हैं तो उनमें से आप दस टॉपिक ऊपर के या दस टॉपिक नीचे के पढ़ लीजिए, आपको आराम से क्वेश्चन मिल जाएगा। क्योंकि देने वाला एग्जाम में तभी देता है, इस तरीके से ही देता है कि कुछ क्वेश्चन ऊपर से देता है, कुछ क्वेश्चन नीचे से देता है। तो ये तरीका, ये फॉर्मूला अगर आप अपनाओगे तो आप किसी भी एग्ज़ाम को, B.sc के किसी भी एग्ज़ाम में आप अच्छे नंबर ला सकते हो। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करने वाले हैं किसकी, ये ही इसी की बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे बात करेंगे electromagnetism में यूनिट नंबर वन की बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन से मोस्ट क्वेश्चंस हैं। तो मोस्ट क्वेश्चंस में मैं आपको बता दूं, सबसे पहला सदिश क्षेत्र की परिघूर्णकता, सदिश क्षेत्र की परिघूर्णकता, परिघूर्णकता, curl, curl of vector field, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। देखो न्यूमेरिकल्स यहाँ पे एक टॉपिक है, न्यूमेरिकल्स इसमें से बहुत आते हैं। आपके पास जो न्यूमेरिकल्स आते हैं वो ग्रेडियंट पे, कर्ल पे, ऑपरेटर पे, ये न्यूमेरिकल आपके पास आते हैं। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, सदिश क्षेत्र की परिघूर्णकता, कर्ल क्या है वो आपको देखना है और इसका जो व्यंजक है वो आपको यहाँ पर उत्पन्न करना है। इसके अलावा यहाँ पे टॉपिक बताता हूँ डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस आपको पढ़ना है, सदिश क्षेत्र का, अदिश क्षेत्र का डाइवर्जन के क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं।
क्योंकि ये डाइवर्जेंस के क्वेश्चंस आपके पास एग्जाम में आते हैं। अब आगे बात करते हैं ये डाइवर्जेंस के क्वेश्चंस की, और यहाँ पर आपको डाइवर्जेंस की प्रमेय भी देखनी है, थ्योरम देखनी है डाइवर्जेंस की, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या देखना है, प्रवणता, ग्रेडियंट, अदिश क्षेत्र की प्रवणता देखनी है, ग्रेडियंट देखना है। अगर कोई मुझसे पूछता है कि तीन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस बताओ इस यूनिट के, तो यहाँ पर ये तीन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस आपके पास मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आपको गाउस का डाइवर्जन भी देखना है, गाउस का नियम देखना है, गाउस का डाइवर्जन देखना है, डाइवर्जन, गाउस का डाइवर्जन देखना है। आ, और तो क्या देखें, गाउस की डिफरेंशियल फॉर्म देखनी है। एक फैराडे का नियम आपके जुड़ा हुआ है, फैराडेज लॉ, फैराडे का नियम जो कई यूनिवर्सिटियों में नहीं है तो जुड़ा है, तो हो सकता है आपके पास आए। तो ये तीन चार टॉपिक ऐसे हैं कि आपको ये पढ़ने हैं, ये पढ़ लीजिए। और इसमें से न्यूमेरिकल्स जो बनते हैं वो तो बनते ही है, व्यंजक उत्पन्न करने वाले हैं उनको ड्राइव करना, लेकिन मेरे हिसाब से आपको इनमें से मिलना चाहिए सदिश क्षेत्र की परिगुणकता, कर्ल और डाइवर्जेंस सदिश क्षेत्र की और अदिश क्षेत्र की प्रवणता, ग्रेडियंट, स्केलर फील्ड की ग्रेडियंट जो है वो आपको मिलना चाहिए। ये आपके पास होती है फर्स्ट यूनिट, ठीक है। ये बात किसकी हो गई, फर्स्ट यूनिट की बात हो गई। अब बात करते हैं सेकंड यूनिट की। सेकंड यूनिट में क्या आने वाला है, तो सेकंड यूनिट में क्या बताएं आपको, सेकंड यूनिट आपके पास थोड़ी सी प्रॉब्लम करने वाली है सेकंड यूनिट में, लेकिन फिर भी आपको बताना तो है ही, तो थोड़ा सा वेट कीजिए। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चंस बताता हूँ मैं सेकंड यूनिट के लिए। आपको यहाँ पे डाइपोल मोमेंट, आपको डाइपोल मोमेंट देख सकते हो क्या, डाइपोल मोमेंट, द्विध्रुव आघूर्ण, द्विध्रुव आघूर्ण से आप क्या समझते हो। इसके अलावा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, विद्युत बल रेखाएं, छोटे-छोटे क्वेश्चंस जो यहाँ पर आते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, लेकिन न्यूमेरिकल्स का क्या करें। इसके अलावा लाप्लास, लाप्लास और पॉइजन इक्वेशन, लाप्लास और पॉइजन, पॉइजन इक्वेशन समीकरण, वो आपको पढ़नी है। देखो electromagnetism में बताने का इतना कुछ है नहीं, जैसा कि आप समझते हो, विद्युत विभव, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ये छोटे छोटे से टॉपिक है, ये आते हैं और इनके डेरिवेशन आती है, इसमें बताने का इतना कुछ है नहीं। एक आपको क्या करना है, एक ब्रज यूनिवर्सिटी का भी क्वेश्चन है, राजस्थान यूनिवर्सिटी का भी है कि एक गोला है, ध्यान रखना एक गोला है, गोले की ऊर्जा, पहले तो गोले की ऊर्जा ज्ञात करनी है, ये चार्ज गोला है, आवेशित गोला है, इसकी ऊर्जा ज्ञात करनी है, और ऊर्जा ज्ञात करने के बाद जिसमें इलेक्ट्रॉन है उसकी रेडियस ज्ञात करनी है, त्रिज्या ज्ञात करनी है। तो ऐसा कोई क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि किसी आवेशित गोले की ऊर्जा ज्ञात करके उसकी इलेक्ट्रॉनों की त्रिज्या ज्ञात कीजिए, ऐसा आपको मिल सकता है। इसके अलावा द्विध्रुव आघूर्ण कैसे निकालते हैं, किसी भी मॉलिक्यूल्स का, एच सी एल का या एच बी आर का, किसी का भी कैसे निकालते हैं, वो आपके पास आ सकता है। तो ये सेकंड यूनिट में तो यार देखो मेरे कुछ ऐसा है नहीं इसमें, लेकिन छोटे-छोटे से टॉपिक जो हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं कि इलेक्ट्रिकल डाइपोल मोमेंट क्या होता है और आवेश का वितरण कैसे होता है, छोटे-छोटे से चीज़ें हैं बस। इसके अलावा और तो मैं क्या बताऊं, और तो इसमें कुछ है नहीं। अब इसके बाद इस यूनिट पे से जाते हैं हम यूनिट नंबर थर्ड पे। यूनिट नंबर सेकंड आप तैयार कर सकते हो, डाइपोल मोमेंट, लाप्लास पॉइजन समीकरण और ये जो मैंने न्यूमेरिकल बताया है। इसके अलावा विद्युत द्विध्रुव क्या है, विद्युत विभव क्या है, उससे आप क्या समझते हो और उसकी समीकरण, ऐसा क्वेश्चन आएगा, बड़े में भी छोटे में भी आ सकता है। तो ये हमारे पास बात हो गई स्टार्टिंग की दो यूनिट्स की बात हो गई। अब हम बात करने वाले हैं बाद की दो यूनिट्स की। तो यहाँ पे बाद की दो यूनिट देखते हैं, unit number third. Unit number third के टॉपिक बताता हूँ। यहाँ पे आपको बहुत सारे टॉपिक मिल जाएंगे, जैसे ध्रुवण, छोटे छोटे बहुत सारे टॉपिक हैं। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसकी अभी तक तैयारी नहीं है, वो इस थर्ड यूनिट पे कंसंट्रेट कीजिए। जैसे ध्रुवण क्या होता है, पोलराइजेशन, पोलराइजेशन क्या होता है, ध्रुवण। इसके अलावा ध्रुवण के अलावा आपको बताता हूँ मैं छोटे छोटे से टॉपिक। गाउस लॉ, गाउस का नियम, गाउस नियम, गाउस का लॉ आपको पढ़ना है। गाउस का लॉ तो देखो चाहे फर्स्ट यूनिट में आए, सेकंड में आए, थर्ड में आए, फोर्थ में आए, लेकिन गाउस का नियम तो आपको मिलेगा, कहीं ना कहीं तो आपको मिलेगा। और ये जो छोटे-छोटे से टॉपिक है, जैसे पोलराइजेशन है, परमाण्विक ध्रुवणता है, परमाण्विक ध्रुवणता, ये थर्ड यूनिट बिल्कुल कंठस्थ करके जाइए। ध्रुवणता, पोलराइजेबिलिटी जिसको बोलते हैं, पोलराइजेबिलिटी, डैश डैश डैश। ये आपके पास क्वेश्चन पूछा जाता है। और एक परावैद्युतांक डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट कैसे निकाला जाता है, क्या होता है, वो आपको बताना है। और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी आपके पास यहाँ पे पूछ लिए जाते हैं डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट के। कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है, किस तरीके से काम करता है। और इसमें इस यूनिट के अंदर और बात करते हैं, एक दो टॉपिकों की और बात करते हैं। जो स्पेयर है, स्पेयर है जैसे गोला है, गोला है जिसको हम स्पेयर बोलते हैं, स्पेयर, इसमें इलेक्ट्रिक चार्ज ज्ञात करना आपको आना चाहिए। Electric charge, electric field, electric potential कैसे ज्ञात करते हैं। स्पेयर के बाहर पूछ सकता है, स्पेयर के ऊपर पूछ सकता है और स्पेयर के अंदर पूछ सकता है। ये तीन चीज़ें याद रखनी है, स्पेयर के बाहर, अंदर और स्पेयर के ऊपर, ये चीज़ आपसे पूछ सकता है। ठीक है, तो ये आपके पास बात हो गई थर्ड यूनिट की। अब बात करते हैं हम फोर्थ यूनिट की। देखो थर्ड यूनिट को आप पूरा कर सको तो आप कर लेना, छोटे-छोटे टॉपिक हैं इसमें, इलेक्ट्रिक सस्पेक्टिबिलिटी, मैग्नेटिक सस्पेक्टिबिलिटी, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो आपको पढ़ने हैं। अब यहाँ पे फोर्थ यूनिट में आपको सबसे पहले क्या देखना है, लोरेंज, लोरेंज बल देखना है, लोरेंज बल देखना है। इसके अलावा मैग्नेटिक फील्ड क्या है, चुंबकीय क्षेत्र क्या है, उसके कौन-कौन से गुण होते हैं, वो आपको देखने हैं। क्लियर है। इसके अलावा एक एम्पियर का नियम आपको देखना है, एम्पियर नियम देखना है, एम्पियर का नियम आप देख लीजिए, बायो सावर्ट का नियम देख लीजिए। वैसे बायो सावर्ट कम आएगा आपके, मुश्किल है, लेकिन बायो सावर्ट का नियम आप थोड़ा सा देख सको तो देख लीजिए। और यहाँ पे चुंबकीय गुण आप कौन-कौन से पढ़ सकते हो वो। इसके अलावा चुंबकीय प्रवृत्ति, ये आपके पास थर्ड ईयर में भी आएंगे, चुंबकीय प्रवृत्ति और चुंबकीय पारगम्यता, इनके बीच में रिलेशनशिप क्या होती है, इनके बीच में संबंध क्या है, इनके बीच जो संबंध है, जो फॉर्मूला होता है, वही आपसे एक नंबर का पूछ सकता है, छोटे-छोटे क्वेश्चंस में पूछ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे छोटे-छोटे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बन रहे हैं इस यहाँ पे, तो मुझे नहीं लगता इतने बड़े क्वेश्चंस यहाँ पर बैठ रहे हैं। तो एक ही क्वेश्चंस के अंदर कई पार्ट डिवाइड कर सकता है, कई चीज़ें पूछ सकता है कि पोलराइजेशन क्या है, विद्युत द्विध्रुव क्या है, द्विध्रुव आगुण क्या है, बहुत सारी चीज़ों को ये मिक्स कर सकता है। ठीक है, तो ये जैसे ये वाला क्वेश्चन है, गोले के बाहर, गोले के अंदर और गोले के ऊपर जो ज्ञात करना होता है, हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ज्ञात करना है, वो हम ज्ञात कर सकते हैं। तो ये ज़्यादा इतना कोई बड़ा नहीं है। आप एक काम करना, जिस भी यूनिवर्सिटी के आप स्टूडेंट हो, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है, तो आप एक काम करना कि आप हर यूनिट को दो भागों में डिवाइड कर लेना। जैसे मान लीजिए बीस टॉपिक है तो आपको दस दस टॉपिक में डिवाइड कर लेना, या तो दस टॉपिक ऊपर के तैयार कर लेना या दस टॉपिक नीचे के तैयार कर लेना। और मुझे नहीं लगता किसी में बीस टॉपिक होंगे, कम भी टॉपिक हो सकते हैं, तो ऊपर नीचे आप डिवाइड कर सकते हो, तो आपको आराम से क्वेश्चंस मिल जाएगा। लेकिन जहाँ तक मेरा सवाल है, ये यहाँ पर छोटे-छोटे क्वेश्चंस बैठ रहे हैं, कोई बड़ा क्वेश्चंस नहीं बैठ रहा है यहाँ पे। आप कितना भी देख लीजिए, यहाँ पे बड़ा क्वेश्चंस नहीं बैठ रहा है, छोटे क्वेश्चंस ज़्यादा बैठ रहे हैं यहाँ पे electromagnetism में। अब हम इसमें कुछ नहीं कर सकते, या तो ये छोटे क्वेश्चंस या इनके ऊपर जो न्यूमेरिकल्स है। अब न्यूमेरिकल्स तो क्या बताएँ, अब ये चुंबकीय वाला जो पार्ट है, इसमें जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज है electromagnetism में तो यही आता है। चुंबकीय फेरोमैग्नेटिज्म क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र के गुण, चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, वो भी आपको पढ़ना है। क्लियर है? तो ये आपके पास electromagnetism हो गया। इसके अलावा मैं चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, Kws classes, link आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल है, यूट्यूब चैनल भी है। आगे ज़्यादा से ज़्यादा मैं वीडियो बना के लेके आऊँगा। और आज मैंने क्वेश्चंस थोड़े कम बताए हैं, रीज़न क्या है, थोड़ी सी मेरी तबीयत ख़राब थी, ज़्यादा क्वेश्चंस मैं नहीं कर पाया, लेकिन फिर भी मैंने आपको इतना बता दिया है। आपको यहाँ पर कम से कम सेवेंटी परसेंट मैटर आपको आराम से मिल सकता है, क्लियरली मिल सकता है। छोटे क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे जो मैंने बताए हैं, छोटे-छोटे फॉर्मूले मिलेंगे, जैसे परावैद्युतांक का फॉर्मूला आपसे पूछ लिया किसी गोले के अंदर, किसी गोले के बाहर पूछ लिया, ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे छोटे-छोटे। एम्पियर का नियम छोटे क्वेश्चंस में भी पूछ सकता है, बस वो फॉर्मूला लिखने के नंबर। चुंबकीय प्रवृत्ति, चुंबकीय पारगम्यता क्या होती है, ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस भी आपसे पूछ सकता है, आपको इतना याद रखना है। क्लियर है? तो ये आपके पास पूरा मैटर हो गया है। अगले पेपर की बात भी हम जल्दी से करेंगे, बस आप जुड़े रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा मेरे चैनल को, यूट्यूब चैनल को, जिससे आगे से आगे हर यूनिवर्सिटी के लिए मैं वीडियो बना सकूं। और एक बात और याद रखना, मैंने यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं बताए हैं, तो आप एक काम करना कि दो यूनिट, कोई सी भी दो यूनिट को उठाना और वहाँ पर दो यूनिट को आधे आधे पार्ट में डिवाइड कर लेना, दस टॉपिक ऊपर के, दस टॉपिक नीचे के। और फिर वहाँ पर क्या काम करना कि या तो ऊपर के टॉपिक पढ़ लेना या नीचे के टॉपिक पढ़ लेना। अब जैसे आपके पास फर्स्ट यूनिट है स्केलर एंड वेक्टर फील्ड वाली, तो आपको स्टार्टिंग से और जो कर्ल ऑपरेटर है वहाँ तक आप पढ़ लीजिए, आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा। या फिर आप कंसेप्ट ऑफ सॉलिड एंगल से और जो फैराडेज लॉ है या गाउस लॉ है वहाँ तक आप पढ़ लीजिए। तो ये दो भाग हो गए, इनमें से एक भाग पढ़ लीजिए। इस तरीके से आप दो दो भागों में बांट सकते हो, हर यूनिट को, हर चैप्टर को बांट सकते हो और दो यूनिट करके आप बिल्कुल सेफ जोन में जा सकते हो, दो यूनिट करके। और बाकी के मोस्ट क्वेश्चंस तो आपके पास चल ही रहे हैं, मैं रिस्क लेने के लिए आपसे कभी भी नहीं बोलूँगा। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, धन्यवाद।